नेक्स्ट जन्रेशन की दुनिया इस बहतरीन आटा चक्की को अपना कर आप भी इंडिया की नंबर वन आटोमाईज फैमिली के मेंबर बन चुके हैं। हमारी आटोमाईज प्राउड फैमिली में आपका स्वागत है। आटोमाईज हमेशा अपनी किसी भी प्राड़क्ट में मिलने वाले फीचर्स और अपडेट को अपने ग्रहकों के साथ शेर करते है। इसी बात को ध्यान में रखते हुए आज हम है आपके साथ। आटोमाईज फ्लॉर मिलके डेमोंस्ट्रेशन के लिए। वैसे तो ये आटोमेटिक मशीन चलाना काफी आसान है लेकिन इसके पार्ट्स और नए अपडेटिट सिस्टम के बारे में जान लेने से इसे चलाने में हमें काफी आसानी होगी। और आप अपनी उप्योगीता के अनुसार मनपसंद पॉष्टिक आटा निकाल पाएंगे। आईए सबसे पहले देख लेते हैं कि आटोमाईज फ्लॉर मिलके साथ टूल किट में आपको क्या-क्या मिलता है। ये है ब्रश। इसके साथ ये है आटा चक्की का कवर। यहाँ पर आपको मिलती है दस तरह की जालियां। जिससे आप चाहे उस तरह का आटा निकाल सकेंगे। आईए अब इसके पार्ट्स के बारे में जानकारी ले लेते हैं। इसे हॉपर कहते हैं जो SS का बना हुआ है। जिसमें अनाज डालते हैं। यह है में डोर। यहाँ पर है चाइड सेफटी लॉक। जिससे तरवासा खुलते ही आटा चक्की अपने आप बंध हो जाएगी। और अब देखते हैं ग्राइंडिंग चेंबर को। जो इस आटा चक्की को बनाती है सबसे अलग। यहाँ पर आपको मिलते हैं डबल चेंबर और डबल बीटर जो पूरे इंडिया में सिर्फ आटोमाईज आटा चक्की के साथ ही आती है। यहाँ पर कटर लगा हुआ है। यहाँ पर कॉटन एर फिल्टर है। जिसमें आटा जमा होता है। और हाँ यह है heavy wheels जिससे आपकी आटा चक्की को एक जगे से दूसरी जगे ले जाने का काम हो जाता है बिल्कुल आसान। तो यह थी आटोमाईज आटा चक्की के parts की जानकारी। आईए अब देखते हैं इसे कैसे इस्तिमाल करते हैं। सालों के अनुभव और निशकर्श से हम आपको fully automatic आटा चकी दे रहे हैं जिसे आप बहुत आसानी से इस्तिमाल कर सकते हैं। अब आपको चिस तरीके का आटा चाहिए उस तरीके की जाली चुनिए। कौन से अनाच के लिए कौन सी जाली चाहिए उसकी पूरी जानकारी यहां टॉप डॉर पर दी गई है। अब आप ग्राइंडिंग चेंबर में जाली सेट कर लीजिए। जाली सही से फिट हो उसका खास ध्यान रखे। इसके बाद ग्राइंडिंग चेंबर को ठीक से बंद कर लीजिए। ग्राइंडिंग चेंबर का दरवाजा सही से बंद हुआ है या नहीं उसकी पुष्टी कर लीजिए। और अब में डोर बंद कर लीजिए। Automize आटाचक्की को प्लगिन करते हैं और स्विच चालू करते हैं। स्विच चालू करने के बाद भी यह आटाचक्की चालू नहीं होगी, क्योंकि हॉपर में अनाज नहीं डाला है। यह Advanced Programming से निर्मित आटाचकी हॉपर में अनाज डालने के लिए बजर से आपको सूचित करेगी। अब हम हॉपर में अनाज डालते हैं। अनाज डालते ही आटाचकी अपने आप चालू हो जाएगी और बस थोड़ी ही वक्त में आपका शुद्ध सात्विक आटा तयार हो जाएगा। अनाज पीस जाने के बाद आटाचकी अपने आप बंध हो जाएगी और आटाचकी बजर से फिर से आपको सूचित करेगी। अब हम में डोर खोलेंगे और कंटेनर से आटा निकालेंगे। तो लीजिये हो गया आपका शुद्ध और हाइजनिक आटा तयार। आटोमाईस आपको ठीक इसी तरह इसमें और भी अनाज पीसने के विकल्प देती है। जैसी की गेहूं, बाजरी, जोवार, चावल, चने की दाल, उडद, मक्का। काबिल इंजिनियर के अनुभव से बनी है आपकी आटोमाईस आटाचकी। इसकी एडवांस टेकनोलाजी की वज़े से पूरे भारत में हर घर की फेवरेट है। ये फुल्ली आटोमेटिक है, आटो स्टार्ट है, आटो स्टॉप है और आटो क्लीन है। आटोमाईस आटाचकी में आपको पूरे एक साल की वारंटी के साथ पांच साल की मोटर वारंटी मिलती है। हमारी गुनवत्ता के दावे का समर्थन करते हैं, कंपनी को मिले ISO 9001-2015 सर्टिफिकेट और ISI प्रमानित मोटर। सेफ्टी फ़र्स्ट इसी बात का खयाल रखते हुए, आईए एक नसर सेफ्टी टिप्स की और भी कर लेते हैं। यदि चेंबर का में दर्वाजा खुला रह गया है, तो चक्की चालू नहीं होगी। बच्चे अपनी कोई चीज हौपर में न डाले उसका खयाल रखे। हौपर को पानी से साफ न करें। कम वॉल्टेज में आटा चक्की चालू न करें। यदि चक्की चालू हालत में अपने आप बंध हो जाए, तो चेंबर में से पूरा अनाज बाहर निकालने के बाद ही चक्की दुबारा चालू करें। आटा चक्की का इस्तिमाल करने के बाद जाली, कॉटन बैग और चेंबर को ब्रश से साफ कर लीजिए। आटोमाईज आटा चक्की के बारे में अगर आपको अधिक जानकारी चाहिए या कोई समस्या हो, तो हमारे कस्टोमर कैर नंबर 87390-87390 पर संपर्थ करें। या फिर कंप्लेन नंबर 93228-93228 पर संपर्थ करें। आटोमाईज आटा चक्की की वाइड और एडवांस्ट प्रड़क रेंज जिससे आपको मिलता है शुद और ताजा आटा। शारिरिक उर्जा में जो लाए निखार, स्वच आटा ही एक आधार। हर घर की पसंद यानी आटोमाईज आटा चक्की। अपनी आटोमाईज फ्लॉर मिल बुक करने के लिए आज ही संपर्क करें। झाल